नमस्कार, स्वागत है आपका घटना चक्र पुनर्वलोकन के एक और वीडियो लेक्चर में, जिसमें हम भारत का भूगोल जो घटना चक्र है उसको डिस्कस कर रहे हैं। आज का टॉपिक हमारा आपके सामने दिख रहा होगा, जलवायु होने वाला है। जलवायु में पहला जो टॉपिक है सब टॉपिक मानसून। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम को गवाए। पहला प्रश्न आप सभी के सामने, मानसून शब्द की व्युत्पत्ति हुई है तो कैसे हुई है? अरबी भाषा से, ठीक है। नीचे दिख रहा होगा मानसून शब्द की उत्पत्ति आपको अरबी भाषा के मौसम शब्द से हुई है, जिससे का तात्पर्य मौसम या ऋतु है। दूसरा क्वेश्चन, निम्न कथनों पर विचार करना है। भारत मूलतः एक मानसूनी देश है, उच्च हिमालय उसे जलवायु संबंधित विशिष्टता प्रदान करता है। तो देखो, भारत मूलतः एक मानसूनी देश है, बिल्कुल सही है, और जो हिमालय है उच्च, वो जलवायु संबंधी विशिष्टता प्रदान करता है। तो ए आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। अब इसका हम पढ़ लेते हैं व्याख्या। भारत मूलतः मानसूनी देश है, जहाँ की जलवायु मानसूनी जलवायु की लगभग सभी विशेषता पाई जाती है, अतः कथन सही है। हिमालय पर्वत भारतीय जलवायु को एक इस मायने में विशेषता प्रदान करता है क्योंकि ये मानसून हवाओं के लिए भौतिक अवरोध उत्पन्न करता है, जिसके फलस्वरूप भारत में मानसूनी हवाओं का पूर्णतः प्रसार संभव हो पाता है और मानसून की भरपूर वर्षा हो पाती है। साथ ही मध्य एशिया से आने वाली शीत हवाओं को रोककर भारत की पूरी तरह रक्षा भी करता है। इस प्रकार यह दोनों भिन्न जलवायु को भागों को पृथक करता है तथा आर तथा आर सही व्याख्या भी करता है। नीचे दिए गए मानचित्र पर ध्यान दीजिए, दिए गए निर्देशक मानचित्र देखकर बताएं कि वह किस विवरण में संदर्भित है। तो इस वाले क्वेश्चन में आपको देखना हो तो मेरे हिसाब से छोड़ देते हैं इस वाले को, ऐसे क्वेश्चन अपने MPPSC में दिखते नहीं है तो कोई मतलब नहीं। फिर भी इसके लिए देख लो कि ये भारत का है तो एक, ये दो प्रदेश, ये तीन, ये चार, ठीक है, ये दो भी यहाँ पर दिख रहा है। तो शीतकालीन वर्षा दाब, वा, वार्षिक वर्षा के दिनों की संख्या, मध्य ताप। तो मध्य ताप डी ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है आपको। तो मध्य ताप कहाँ पर देखने को मिलता है आपको? तो यहाँ पर आ, मान एक मिनट, उपयुक्त मानचित्र को स्पष्ट हो रहा है कि उपयुक्त रेखा समताप रेखा अर्थात मानचित्र मध्य ताप को दिखा दिखाई देता है, मध्य ताप, ठीक है। ये क्वेश्चन तो मुझे भी समझ में नहीं आया। चौथा प्रश्न है, दिए गए प्रत्येक प्रश्न में अभिकथन या दावा ए एवं उससे संबंधित तर्क या कारण आर दिया है, इन पे उत्तर को निम्नलिखित विकल्प में सही चुनिए। अभिकथन आपके सामने या दावा ए, भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह है, तो बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीच अवस्थित है, तो ये उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीच अवस्थित नहीं है, आपका गलत हो जाएगा। तो ए सही और आर गलत, तो ये तो हो ही नहीं सकता, ए सही और आर गलत है, तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखो यहाँ पढ़ लेते हैं, भारत एक उष्णकटिबंधीय मानसूनी जल वाला प्रदेश है या देश है। भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांश तेईस साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी से साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश के बीचों अवस्थित नहीं है, बल्कि इसके मुख्य भूमि का विस्तार आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट के उत्तरी अक्षांश के मध्य है, ठीक है। ये चीज तो इसलिए आपको ये देखने को नहीं मिलेगा उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीच। भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? तो केरल में होता है।
भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्यतः दिशा है तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, ठीक है। अब ये आपको दिख रहा होगा भारत का मैप। अब दक्षिण इधर है, उत्तर इधर है, पूर्व इधर है, पश्चिम इधर है, तो दक्षिण पश्चिम तो ऐसे हवा आती है, ठीक है, दक्षिण पश्चिम, तो ये हवा उधर से फिर उत्तर पूर्व की ओर है, तो उत्तर ये रहा आपका और पूर्व ये रहा, तो ये हवा यहाँ से भी चलती है और यूं आगे जाती है, ठीक है, तो उत्तर पूर्व हो गया। MPPSC में 2012 में पूछा गया प्रश्न, भारत में मानसून की उत्पत्ति निम्न प-, पवनों में से किसके द्वारा होती है? तो ये दक्षिण पश्चिम पवनों के द्वारा होती है, अभी अपन ऊपर पढ़ के आए हैं। भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च ताप और निम्न दाब हिंद महासागर से वायु का कर्षण ड्राव करते हैं, जिसके कारण प्रभावित होती है, तो दक्षिण पश्चिम मानसून। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए जलवायु के आरेख को ध्यान दीजिए, इस क्वेश्चन को हम छोड़ देते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? तो लेह है, ठीक है, लेह कहाँ पर है? लद्दाख में। लेह लद्दाख 2019 से इसको क्या बना दिया गया आपको पता होगा कि यूटी बना दिया गया आपका, ठीक है। भारत को उष्णकटिबंधीय उपोष्णकटिबंधीय में विभाजित करने वाले आधार के रूप में मानी गई जनवरी की समताप रेखा है, तो अस-, 18 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। भारत को उष्णकटिबंधीय उपोष्ण में विभाजन करने वाले आधार के रूप में मानी गई जनवरी की समताप रेखा 18 डिग्री सेल्सियस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो ये देखो 2011 का क्वेश्चन है ये आपका। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर भारत के संदर्भ में MPPSC ने बोल दिया था मध्य प्रदेश में सर्वाधिक दैनिक तापांतर कहाँ पाया जाता है, यहाँ से ही उठाया क्वेश्चन है ये, बस यहाँ पर मध्य प्रदेश ऐड कर दिया था। तो पूर्वी तट, ठीक है, अभी अपन मैप बना लेते हैं। तो ये पूर्वी तट गलत, छत्तीसगढ़ के मैदान के आंतरिक क्षेत्र, तो ये छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र यहाँ भी नहीं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, तो ये आपको अंडमान और निकोबार द्वीप समूह दिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में, तो बिल्कुल ये राजस्थान वाला मरुस्थलीय क्षेत्र है, यहाँ पर दैनिक तापांतर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तमिलनाडु में मानसून के समय महीने में कौन सा महीने में होती है? तो ये नवंबर दिसंबर में होती है। अभी जो अपन देख रहे हैं अपने एमपी में भी बारिश हो रही है, ठीक है, ये लौटता हुआ मानसून है, तो इसके त-, इसके कारण आपका जो तमिलनाडु वाला क्षेत्र है यहाँ पर वर्षा होती है, ठीक है। कब होती है? नवंबर दिसंबर में। भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन को इंगित करता है या जिसका कारण है, तो कौन सा है? स्थल और समुद्र के विभेदित तापन के कारण मानसूनी जो मौसमी विस्थापन में इंगित करता है। जब जलवायु वाला आप अच्छे से पढ़ेंगे तो जब आपको अच्छे से समझ में आएगा ये वाली चीज। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दक्षिण भारत की उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है, ठीक है। उत्तरी भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि का मात्रा से पूर्व पश्चिम की ओर घटती है। अब आपको ये क्या पूछ रखा है यहाँ पर कि अब मैप आपके सामने होना चाहिए जो आपको चीजें समझ में आएगी। ये भारत का मैप, दक्षिणी भारत से उत्तर की ओर मानसून की अवधि घटती है, तो ये दक्षिणी भारत है, ठीक है, ये उत्तरी भारत है आपका, ये मान लो यहाँ से ऊपर का जो है उत्तरी भारत हो जाता है ये, ठीक है, ये दक्षिणी भारत है, ये उत्तरी भारत है।
तो क्या बोल रहा है, दक्षिण भारत से उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है, तो बिल्कुल सही है, घटती है। उत्तरी भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा से पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है, तो पूर्व से पश्चिम, ये पूर्व पश्चिम, पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। इधर से जाएगी तो इधर आपको देखने को नहीं मिलेगा, इधर से इधर घटती है और इधर से इधर घटती है, तो ए और दो दोनों सही हो जाएंगे। भारतीय मानसून का पूर्व अनुमान करते समय कभी-कभी समाचारों में उल्लेखित इंडियन ओशन डाइपोल के संदर्भ में निम्न कथनों में कौन सा सही है? ठीक है, ओआईडी परिघटना उष्णकटिबंधीय पश्चिमी हिंद महासागर एवं उष्णकटिबंधीय पूर्वी प्रशांत महासागर के बीच सागर पृष्ठ तापमान के अंतर से विशेषित होती है। आईओडी परिघटना मानसून पर एल नीनो के असर को प्रभावित करती है। तो इसमें सही क्या देखने को मिलेगा आपको, केवल दो। अब इसकी अपन व्याख्या पढ़ लेते हैं जब आपको समझ में आएगा। इंडियन ओशन डाइपोल को भारतीय में भारतीय नीनो के नाम से भी जाना जाता है। यह समुद्री सतह के तापमान के अनियमित दोलन का परिणाम है, जिसके पश्चिमी हिंद महासागर का तापमान प्रकार प्रकार क्या लिख रखा है, प्रकारांत रेपण रेण, ठीक है, पूर्वी हिंद महासागर की अपेक्षा गर्म और ठंडा हो जाता है। कथन एक गलत है। यह परिघटना मानसून के एल नीनो को असर को प्रभावित कर सकती है, इस प्रकार कथन दो सही अथवा विकल्प दो सही है। समझ में आया क्वेश्चन? अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित है, परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण है, तो उनकी ऊंचाई में भिन्नता है, ठीक है। ऐसे ही आगरा और आपका दार्जिलिंग दोनों एक ही अक्षांश पर है, लेकिन यहाँ पर आपको क्या है, इनकी जो जलवायु रहती है, ठीक है, यहाँ पर विषमता देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ ऊंचाई ज्यादा है दार्जिलिंग में और यहाँ ऊंचाई कम है, तो यहाँ पर कम ठंड पड़ती है, यहाँ पर ज्यादा ठंड पड़ती है। निम्नलिखित कौन सी एक प्रकार की जलवायु को छत्तीसगढ़ राज्य के फैलाव में पाया जाता है? तो आंध्र दक्षिण पूर्वी। निम्नलिखित क्षेत्रों में कौन सा क्षेत्र मानसून की अरब सागर शाखा से अधिक प्रभावित नहीं होता है? तो पश्चिमी घाट, दक्कन का पठार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ बेसिन। तो ये आपका पूरा मैप बन गया, ठीक है। ये मध्य प्रदेश हो गया, ये पश्चिमी घाट हो गया, ये दक्कन का पठार हो गया, ठीक है, और ये आपका छत्तीसगढ़ हो गया। तो क्या मानसून के अरब सागर की शाखा से प्रभावित नहीं होता है? तो छत्तीसगढ़ का बेसिन आपका प्रभावित नहीं होता। ये बंगाल की खाड़ी, ये अरब सागर है, तो ये आपका जो देखेगा ये ज्यादा प्रभावित नहीं होता है छत्तीसगढ़ का। आप अरब सागर यहाँ तो ये सबसे दूर यही है, पूर्वी घाट पश्चिमी घाट तो होगा, दक्कन का पठार भी होगा, मध्य प्रदेश भी होगा, लेकिन छत्तीसगढ़ का बेसिन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित स्थानों में कहां पर आर्द्र जलवायु का अनुभव होता है? अहमदाबाद, लुधियाना, कोची, तेजपुर। तो देखो ऑप्शन यहाँ पर डी सही है, दो और चार, तो कोची और तेजपुर आर्द्र जलवायु का। तो पढ़ लेते हैं इसकी व्याख्या। कोची और तेजपुर अधिक आर्द्र जलवायु का अनुभव होता है क्योंकि वर्षा अधिक होती है। 2019 में कोची में 3380.6 मिली मिलीमीटर और एर्नाकुलम अहमदाबाद में 748 मिलीमीटर, लुधियाना में सात सौ तिरानवे, तेजपुर में 1800 मिलीमीटर वर्षा होती है। अतः स्पष्ट है कि कोची और तेजपुर में अन्य स्थानों की अपेक्षा अधिक वर्षा होती है। यहाँ वर्षा वर्ष में कई महीने में होती है, अतः आर्द्र जलवायु का यह अनुभव किया जाता है। मानसून का निर्वर्तन इंगित होता है साफ आकाश से बंगाल की खाड़ी में अधिक दाब की परिस्थिति से, स्थल पर तापमान बढ़ने से। तो देखो साफ आकाश से भी होता है, बंगाल की खाड़ी में अधिक दाब परिस्थिति से भी होता है, स्थल पर तापमान बढ़ने से भी होता है, तो इसलिए सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अब आ, मानसून का निर्वर्तन मतलब लौटता हुआ मानसून। तो उत्तरी भाग से जब मानसून लौटने लगता है तो प्रारंभ में तापमान में थोड़ी सी वृद्धि होती है, फिर मानसून लौटने के साथ साथ उत्तर पश्चिम, अब ये उत्तर ये रहा और पूर्व पश्चिम, पूर्व ये पश्चिम, तो उत्तर और पश्चिम, ठीक है, उत्तर पश्चिम में विस्तृत निम्न दाब का क्षेत्र बंगाल की खाड़ी की ओर बढ़ने लगता है। इस समय आकाश स्वच्छ हो जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, कथनों पर विचार करना है। पूरे वर्ष तीस डिग्री नॉर्थ और साठ डिग्री साउथ अक्षांशों के बीच बहने वाली हवा पछुआ हवाएं कहलाती है। भारत के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में शीतकालीन वर्षा आने वाली आंध्र संहितियां पछुआ पवनों के भाग है, तो इसमें केवल दो सही है। तीस से साठ अक्षांशों के मध्य गोलार्ध में पछुआ पवनें चलती है, पहला सही है, पहला ठीक है, पहला सही नहीं है, पहला आपको तीस से साठ दिख रहा है नॉर्थ और साउथ, तो यहाँ पर यहाँ पर आपका अक्षांशों के मध्य चलती है। उपोष्ण वायु दाब कटिबंध के उपध्रुवीय निम्न वायु दाब कटिबंधी की ओर चलने वाली पश्चिमी पवनों को पछुआ पवनें कहते हैं। पछुआ पवनों का सर्वश्रेष्ठ विकास दक्षिणी गोलार्ध में चालीस से पैंसठ डिग्री अक्षांश के मध्य होता है, जबकि भारत के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में शीतकालीन वर्षा पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। पश्चिमी विक्षोभ पछुआ हवाओं को हवाओं का ही भाग है जो उपोष्ण पछुआ जेट स्ट्रीम के सहारे यह प्रवाहित होती है और वर्षा करते हैं। इंटरट्रॉपिकल कन्वेजन जोन आईटीसीजेड निम्न वायु दाब पेटी स्थित है, तो कहाँ पर ये भूमध्य रेखा पर होती है, ठीक है, MPPSC का क्वेश्चन है ये आईटीसीजेड। राजस्थान के मई जून महीने में उत्पन्न होने वाली धूल भरी आंधियों के लिए उत्तरदायी है, तो कौन है आपका? कुछ स्थानों पर संवहनी धारा है, बिल्कुल सही। अरावली पहाड़ी दक्षिण पश्चिम की हवा है, तो गलत। अति तीव्रगामी पूर्व हवा है, तो बिल्कुल गलत। केवल आपको क्या दिखेगा, एक सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न ऋतुओं को भारतीय कैलेंडर के अनुसार काल काल क्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। शरद, बसंत, ग्रीष्म, वर्षा। तो देखो सबसे पहले आपकी आती बसंत ऋतु, फिर आपकी आती ग्रीष्म ऋतु, फिर आपकी आती वर्षा, फिर आती आपकी शरद। तो आप लोग अभी कमेंट करके बताएं, आज तारीख हमारी कितनी है, उनतीस है शायद, उनतीस या तीस, उनतीस है, तो उनतीस नवंबर है। तो अभी आपके वर्तमान में कौन सी ऋतु चल रही है, ठीक है, इन चारों में से आप लोगों के लिए होमवर्क है। अब दूसरा टॉपिक हमारा वर्षा वाला आ गया है, तो स्टार्ट करते हैं वर्षा।
भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है तो दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है, सभी को पता है, ठीक है। उत्तरी पूर्व मानसून में सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य तो आपका तमिलनाडु। उत्तरी पूर्वी मतलब लौटता हुआ मानसून, ठीक है, उत्तर से पूर्व की ओर जब आता है। निम्न राज्यों में किसमें अधिकतम औसत वर्षा वार्षिक वर्षा होती है, औसत वार्षिक, तो ये होती है आपकी सिक्किम में, ठीक है, अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा। फिर नीचे स्थानों में जो युग्म दिए, ऐसे युग्म कौन से हैं जिनके दो नगर लगभग एक ही अक्षांश पर अवस्थित है, फिर भी उनकी वार्षिक वर्षा की कुल मात्रा में अंतर सर्वाधिक सुस्पष्ट है। तो देखो अजमेर और शिलोंग, ठीक है, दोनों क्या एक ही अक्षांश पर, लेकिन दोनों में वर्षा कम होती है। आपका अजमेर यहाँ पर है और शिलोंग यहाँ पर है, तो फिर भी आपको 2019 के आंकड़े के अनुसार अजमेर में 811, ठीक है, और शिलोंग में 3800 मिलीमीटर वर्षा होती है। तो बहुत ही ज्यादा फर्क देखने को मिलेगा, एक ही अक्षांश पर है लेकिन ये होती है काय के लिए होती है आपको, तो ये आपको याद रखना है कि जो लोट आपकी ऊंचाई के कारण, ठीक है। एक मौसम विज्ञान केंद्र औसत वार्षिक तापमान 26 डिग्री सेल्सियस है, इसकी औसत वार्षिक वर्षा सेंटीमीटर तिरसठ सेंटीमीटर और इसके तापमान का वार्षिक परिसर 9 डिग्री सेल्सियस संदर्भित करता है चेन्नई को। तो ये क्वेश्चन तो बहुत ही ज्यादा वो है, अपन को इसमें ज्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है। जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा वो चीज हम यहाँ पर आपको बता ही रहे हैं, ठीक है। आम्र वर्षा, ये वाला देख लो, आम्र वर्षा तो आम की फसल के लिए, ठीक है, कहाँ पर होती है, तो कर्नाटक और केरल के में होने वाली मानसून पूर्व वर्षा फुहारें जो आम की फसल के लिए अत्यधिक लाभकारी होती है। यह वर्षा बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न तूफानों के फलस्वरूप अप्रैल माह में होती है। इस वर्षा से आम की बोछा बोरे पेड़ से टूटकर गिर, गिरती नहीं है अतः आम की फसल अच्छी होती है। तो कहाँ पर होती है, कर्नाटक केरल में होती है। कहाँ से उठती है, बंगाल की खाड़ी से उठती है। कब उठती है, तो ये आपको याद रखना अप्रैल में, ठीक है। भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान तो लेह होता है, लद्दाख, ठीक है, लेह लद्दाख। निम्न में से किस स्थान पर सबसे कम वार्षिक वर्षा होती है, तो ये होती है लेह में। प्रश्न वापस से रिपीट हुआ। चेरापूंजी अवस्थित है तो मेघालय में, ठीक है। भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है तो पश्चिमी घाट में होती है, फिर हिमालय क्षेत्र तथा मेघालय में। तो आपको क्या पश्चिमी घाट याद रखना है, यहाँ होती है, फिर हिमालय वाले क्षेत्र और मेघालय में सर्वाधिक वर्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वर्षा का अधिक्य होते हुए भी यह देश प्यासी धरती समझा जाता है, इसका कारण है तो वर्षा के पानी का तेजी से बह जाना, बिल्कुल सही। वर्षा के पानी की शीघ्रता से भाप बनकर उड़ जाना, बिल्कुल सही। वर्षा के कुछ थोड़े महीने ही में जोर होना, ठीक है, वर्षा का कुछ थोड़े ही महीनों में जोर होना, तो उपयुक्त सभी आ जाएंगे आपके यहाँ पर।
भारत में होने वाली वार्षिक वर्षा पिचहत्तर प्रतिशत अधिक भाग दक्षिण पश्चिम मानसून से जून सितंबर के मध्य प्राप्त होता है, अर्थात मात्र चार महीने में ही अधिकांश वर्षा हो जाती है। साथ ही दक्षिण पश्चिम मानसून से होने वाली वर्षा का जल या तो तेजी से बह जाता है या भाप बनकर उड़ जाता है। इस प्रकार शेष आठ महीने भारत में वर्षा की कमी के कारण सामना करना पड़ता है, जबकि भारत की वार्षिक राष्ट्रीय वर्षा बारह सौ अट्ठासी पॉइंट आठ मिलीमीटर है। इन्हीं कारणों से कभी-कभी यह समझा जाता है कि भारत में वर्षा का आधिक्य होते हुए धरती प्यासी है। निम्न में से कौन जल प्रबंधन युक्ति भारत में लागत का अधिकतम लाभ देने वाली है? तो कौन सी है? वर्षा के जल संचय का। निम्न में से, निम्न में से भारत के किन क्षेत्रों में औसत 200 मिलीमीटर वर्षा होती है? तो काय में होती है आपकी, ये आपको याद रखना है। तो जम्मू और कश्मीर में, ठीक है, जम्मू कश्मीर में होती है आपकी। ये कब का प्रश्न है? तो ये आपका याद रखना है, दो उन्नीस सौ चौरानवे का है, लेकिन 2019 के बाद जम्मू कश्मीर आपका बदल गया है, ठीक है। प्रश्न में भारत में 200 मिलीमीटर वर्षा औसत वर्षा जम्मू कश्मीर के जास्कर श्रेणी के तथा राजस्थान के पश्चिमी भाग में होती है, अतः विकल्प बी सही माना जा सकता है, परंतु समग्र राज्य की दृष्टि देखते हुए उपयुक्त में से कोई भी उत्तर सही नहीं होगा, ठीक है। भारतवर्ष के आंकड़े 2019 के अनुसार जम्मू कश्मीर में 1300, असम में 2000, बिहार में 1100, पश्चिम बंगाल में 1700, मणिपुर में 900, त्रिपुरा में 2200, उड़ीसा में 1500, केरल में 3000, तमिलनाडु में 900, कर्नाटक में 1400 मिलीमीटर वर्षा होती है। इस दौरान लद्दाख लेह में पैंसठ मिलीमीटर वर्षा हुई थी। झारखंड में वर्षा किस मानसून से होती है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून से ही होती है। मध्य प्रदेश में भी दक्षिण पश्चिम मानसून से ही आपकी वर्षा होती है। जब पुष्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है तो बाढ़ कहाँ से आती है? तो बालोतरा से आती है, ठीक है। अब ये राजस्थान पीएससी का है तो ये राजस्थान जीके का प्रश्न आ जाएगा, अपने किसी काम का नहीं है। हाँ, ये वाला प्रश्न आप अच्छे से पढ़ पढ़ लीजिए कि गंगा के मैदान यदि कोई पश्चिमी और उत्तर पश्चिम से चले तो मानसून की वर्षा घटती हुई मिलेगी, ठीक है। गंगा के मैदान में कोई ज्यों ज्यों ऊपर बढ़ता जाए आंध्रधारी मानसूनी वर्षा की ऊंची जाति मिलेगी, ठीक है, ऊंची जाति मिलेगी। तो देखो गंगा के मैदान में यदि पश्चिम से उत्तर, पूर्व पश्चिम उत्तर, तो यहाँ मतलब इधर से इधर जाएगा, ठीक है, इधर से इधर जाएगा तो घटती मिलेगी, मानसूनी वर्षा घटती हुई मिलेगी, बिल्कुल सही। गंगा के मैदान में जो तो कोई ऊपर बढ़ता जाएगा तो आंतधारी मानसूनी पवनें ऊंची उठती जाएगी, तो बिल्कुल सही है, हिमालय के कारण ऊंची उठती जाएगी, तो ए सही है, आर भी सही है और ए आर की सही व्याख्या है। फिर ये मानचित्र है, इसको छोड़ो, ये अपने लिए किसी काम का नहीं, ये वाला प्रश्न भी किसी काम का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये पढ़ लेते हैं कि भारत के अर्ध शुष्क क्षेत्र में जल ढलान विकास का प्रमाणक चिन्ह है। तो बड़े पैमाने पर ढलानों की स्थापना ताकि वर्षा का वाष्पन ना हो, गलत।
ठीक है। मृदा बांध, भू संरक्षण उपाय, वृक्षारोपण का उपक्रम ताकि मृदा में नमी संरक्षित रहे और अंतर्भौम जल का पुनः पूरण होता रहे। गहरे नलकूपों की भरपाई ताकि सेल स्तर से जल का निष्कासन हो सके। मौसमी नदियों से जल का तटबंदी करके जलाशयों में तंत्र, तो ये डी आपका सही देखने को मिलेगा। भारत में मरुस्थलीय विकास योजना अब क्रियान्वित है, तो कब है ये? 21 जिलों में। इसको भी छोड़ो, कई काम का नहीं है प्रश्न अपना। हाँ, भारत में अंतर्देशीय जल मार्गों का पर्याप्त विकास नहीं हुआ है, तो बिल्कुल सही बात है, नहीं हुआ है। भारत में अधिकतर भागों में वर्षा साल भर में 4 महीने ही रहती है, तो बिल्कुल सही बात है। तो ये आर की सही व्याख्या और ठीक है। चेरापूंजी स्थित है तो खासी पहाड़ियों में, गारो मिकिर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, चेरापूंजी। फिर शीतकालीन वर्षा आप देखेंगे अपन, जो अभी वर्तमान में देखने को मिल रही है आपको। भारत में उत्तरी मैदान में शीतकालीन वर्षा होती है तो पश्चिमी विक्षोभ के कारण। भारत में शरदकालीन वर्षा के क्षेत्र है तो पंजाब, तमिलनाडु। तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा अधिकांश जिन कारणों से होती है वे है उत्तर पूर्वी मानसून या लौटता हुआ मानसून। भारत के उत्तरी मैदान में जाड़ों में कुछ वर्षा होती है, जाड़ों के उत्तर पूर्व मानसून सक्रिय होता है। तो देखो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, ए और आर सही दोनों है, परंतु ए आर सही की व्याख्या नहीं है, ठीक है। निम्न राज्यों में किस राज्य में जाड़े के मौसम में बारिश मिलती है? तो तमिलनाडु में, क्योंकि यहाँ लौटता हुआ मौसम होता है, ठीक है। भारत में निम्न में से किस तटीय प्रदेश में उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है? तो कोरोमंडल तट पे होती है। मालाबार, गुजरात तट, कोंकण तट, ये आप सभी को पता होगा। कोरोमंडल इधर है, मालाबार इधर है, कोंकण इधर है, ठीक है, और गुजरात तट इधर है, आपको देखने को मिलेगा। प्रति चक्रवात स्थिति में शीत ऋतु में तब बनती है जब वायुमंडलीय दाब उच्च होता है और वायु ताप निम्न होता है, ठीक है। उत्तर भारत में शीतकालीन वर्षा निम्न ताप, तापों वाली प्रति चक्रवाती स्थितियों का पैदा करती है, तो ए सही है परंतु आर गलत है, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में शीतकालीन वर्षा होती है? तो देखो उत्तर पश्चिम से भी होती है, ठीक है, उत्तर पश्चिम से और दक्षिण पूर्व से भी आपको देखने को मिलेगी। भारत में उत्तर पश्चिम क्षेत्र से पश्चिमी विक्षोभ के कारण शीतकाल में वर्षा होती है। इसके अतिरिक्त दक्षिण पूर्व भारत में तमिलनाडु में तटीय क्षेत्रों में उत्तर पूर्व मानसून के कारण होती है। भारत के उत्तरी पश्चिम मैदान में पश्चिमी विक्षोभ से जुड़े होने के कारण वर्षा की मात्रा क्रमशः कम होती जाती है, तो पश्चिम से पूर्व की ओर इधर जाने पर वर्षा की मात्रा कम होती रहती है, ठीक है। कब की बात चल रही है? पश्चिमी विक्षोभ की। निम्न में से कौन सा कारण भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीत ऋतु से होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी थे? तो पश्चिमी विक्षोभ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, अब प्राकृतिक आपदाएं देख लेते हैं हम।
सन 2004 की सुनामी में भारत के निम्न तटों में कौन सा सर्वाधिक दुष्प्रभावित हुआ था? तो कोरोमंडल तट हुआ था, ठीक है। 2004 में जो सुनामी आई थी। हुद हुद चक्रवात भारत के किस निम्नलिखित कौन से तटीय क्षेत्र को प्रभावित किया था? तो आंध्र प्रदेश को। ये 2016 में पूछा गया है। तो अभी कोई भी चक्रवात वर्तमान में चल रहे हो या आए हो तो उससे कोई प्रभावित क्षेत्र वो देख लो, चक्रवात का नाम देख लो, किस देश ने दिया ये देख लो। भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर अवस्थित है, तो कहाँ पर अवस्थित है सुनामी वार्निंग सेंटर? हैदराबाद में। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग स्थापित है नई दिल्ली में। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो वर्ष अठारह सौ पचहत्तर में इस विभाग का स्थापना हुई। मुख्यालय कोलकाता में था, जिसे वर्ष 2005 में शिमला में और 28 में पुणे में तथा अंततः उन्नीस सौ चौवालीस में दिल्ली में स्थानांतरित कर दिया गया। बाढ़, भूकंप, सूखा, चक्रवात। तो बाढ़ कहाँ आती? उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदान में, ठीक है। भूकंप कहाँ आते हैं? तो भूकंप आते हैं आपके, भूकंप कहाँ पर आते हैं? तो भूकंप आते हैं आपके हिमालय के गिरिपाद में। सूखा कहाँ पड़ता है आपका? तो सूखा पड़ता है आपका मध्य पूर्वी भारत में। चक्रवात झारखंड और उड़ीसा में आपको देखने को मिलते हैं, तो इसलिए इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कथन और कारण, हिमालय में भूस्खलन की आवृत्ति में वृद्धि हुई है, हुई है बिल्कुल सही। हाल ही में वर्षों में हिमालय के बड़े पैमाने पर खनन कार्य हुआ है, बिल्कुल। तो जो भूस्खलन होता है तो खनन होगा तो होगा। जैसे अभी आपको वर्तमान में पता होगा कि हमारे टनल में 40 मजदूर फंस गए, ठीक है, क्योंकि जो टनल बनाई जा रही थी वो पहाड़ को खोद के बनाई जा रही थी और प्राकृतिक के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं तो प्राकृतिक तो अपना प्रकोप दिखाई देता है किसी ना किसी रूप में। बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती क्षेत्रों में चक्रवात क्यों अधिक आते हैं? तो बंगाल की खाड़ी में अधिक गर्मी के कारण, बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। MPPSC का प्रश्न है ये। नेक्स्ट, फिर कथन और कारण, पश्चिमी घाट की तुलना में पूर्वी घाट चक्रवात द्वारा अधिक प्रभावित है। अब ये पूर्वी और पश्चिमी, पश्चिमी घाट की तुलना में, ठीक है, पूर्वी घाट तो ये आपको क्या देखने को मिलेगा, सही है, ठीक है। पश्चिमी घाट की तुलना में पूर्वी घाट ज्यादा चक्रवातों से प्रभावित होता है। भारत में पूर्वी तट, जो इधर वाला तट है, उत्तरी पूर्वी, उत्तर और पूर्वी व्यापारिक पवनों की मेखला में पड़ता है, तो ये आपको सही देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। है पड़ता तो है लेकिन इसके कारण चक्रवात ज्यादा आते हैं, ये जरूर ये नहीं है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। पड़ता तो ये व्यापारिक पवनों के मेखला में पड़ता है, लेकिन इसके कारण आपका पश्चिमी घाट पे चक्रवात ज्यादा नहीं आते हैं। कथन और कारण हमको ऐसे ही सोल्व करना रहते हैं। कथन, महाराष्ट्र के गोयाना क्षेत्र के निकट भविष्य में अधिक भूकंप प्रभावित होने की संभावना है, ठीक है। कोयना बांध एक पुराने भ्रंश तल पर अवस्थित है जो कोयना जलाशय में जल स्तर के परिवर्तन के साथ अधिक सक्रिय होता हो सकता है, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। भूकंप के हमको वहां पर देखने की संभावना मिल सकती है। निम्न राज्यों में किसमें सर्वाधिक प्राकृतिक आपदा आती है? तो उड़ीसा में सर्वाधिक आपदा आती है। उड़ीसा में चक्रवात भी आता है, बाढ़ भी आता है, सूखा भी पड़ता है, ठीक है।
देश के पहले आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना जहां की जा रही है वहां है, 2004 की बात है ये, तो लातूर महाराष्ट्र में की जा रही है, ठीक है, की जा रही थी या हो गई है। भारत का निम्नलिखित कौन सा क्षेत्र उच्च तीव्रता की भूकंपीय मेखला में नहीं आता है? तो कर्नाटक का पठार। ठीक है, भारत में कितने भूकंपीय जो-, जोखिम अंचलों में विभाजित किया गया है? तो ये आपके 4 में किया गया है, ठीक है। अब कौन कौन से 4 है ये ऊपर दे रखे हैं आपको, ठीक है, ये ऊपर दे रखे हैं आपको, तो इनको पढ़ लीजिएगा। ये 4 यहाँ पर अल्प तीव्रता, मध्य, गहन और अति प्रचंड। नेक्स्ट, सही सुमेलित नहीं है, भुज, हैदराबाद, श्रीनगर, चेन्नई। तो ये तो ऑप्शन ही यहाँ पर आपको देख रहा है, ये पूछ रहा है कि कौन सा भूकंप, कौन सा नगर कौन से क्षेत्र में आता है, तो इतना हमको करने की जरूरत नहीं है। पिछले 2 दशकों में उत्तरी भारतीय मैदान में बाढ़ की बारंबारता बढ़ गई है, ठीक है, बिल्कुल बढ़ गई है। गाद के निक्षेप के कारण नदी घाटियों में गहरी गहराई की कमी हो गई है, तो ये बात भी सही है। गहराई की कमी हो जाएगी तो पानी क्या ऊपर उथल जाएगा, ऊपर आ जाएगा, तो ऊपर आ जाएगा तो क्या ये बाढ़ आने की संभावना ज्यादा हो जाएगी, तो सही व्याख्या करता है। भारत का सबसे अधिक बाढ़ग्रस्त राज्य है तो बिहार है। उत्तर प्रदेश में निम्न में कौन सा सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित होता है? तो आपका पूर्वी क्षेत्र होता है। अब उत्तर प्रदेश ये है मान लो, ठीक है, तो ये तो पश्चिमी हो गया, पूर्वी तो इधर वाला ज्यादा होता है। इधर से आपके गंगा, यमुना, ठीक है, गंडक, कोसी, ये आपको देखने को, रामगंगा, ये सबका पानी इधर आता है, तो पूर्वी ज्यादा आपका प्रभावित होता है। कौन सा सही है? प्राकृतिक आपदाएं सर्वाधिक क्षति विकासशील देशों में करती है, ठीक है। नेपाल, भोपाल गैस त्रासदी मानव निर्मित थी। भारत आपदा युक्त देश है। मैंग्रोव चक्रवात का प्रभाव को कम कर देते हैं। तो इसमें कौन सा सही देखने को मिलेगा? तो यहाँ भी स्टार लगा हुआ है, तो देखो प्राकृतिक आपदाओं के कारण सर्वाधिक क्षति विकसित देशों में होती है, बिल्कुल सही। भोपाल गैस मानवीय चूक था, तो ये भी ठीक है। गौरतलब 2-3 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को भोपाल को यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड के कीटनाशक प्लांट से मिथिल आइसोसाइनेट, ठीक है, नामक जहरीली गैस के रिसाव के कारण हजारों लोग जो थे लगभग उनकी मृत्यु हो गई थी। मैंग्रोव अपनी मजबूती और फैली हुई जड़ों के कारण चक्रवातों को कम प्रभावित करते हैं, तो ये भी यहाँ पर दिखा है कि कम प्रभावित करते हैं, बिल्कुल सही, ठीक है। प्राकृतिक आपदाओं के बेहद संवेदनशील सुबेद देश है। यूएनडीपी ने भी भारत को विश्व के 10वें सर्वाधिक आपदा प्रवण देशों में घोषित किया है। कथन 3 में उल्लेखित भारत आपदा युक्त देश है जो सत्य प्रतीत होता है। हालांकि इस प्रश्न के अंग्रेजी संस्करण में कथन में 3 में उल्लेखित India is a disaster free, मुक्त, आपदा मुक्त कंट्री, जो असत्य है। तो इसलिए ये हिंदी और इंग्लिश का लफड़ा था, तो इसमें अपन को नहीं पढ़ना, लेकिन ये तीनों अपने हिंदी के लिए तो सही हो जाएंगे चारों, ठीक है। नेक्स्ट।
बाढ़ कहाँ पर आती है, ये वापस से वही प्रश्न आ गया है आपका, ठीक है। बाढ़ आपको कहाँ पर देखने को मिलेगी, तो उत्तर प्रदेश बिहार में। भूकंप कहाँ आते हैं आपके, तो भूकंप आते हैं आपके हिमालय क्षेत्र में। सूखा कहाँ पड़ता है आपका, तो पश्चिम और मध्य क्षेत्र में। सुनामी भारत के दक्षिणी तटीय क्षेत्र में आती है। उन्नीस का ही प्रश्न है ये आपका, आप इधर देख कर आए होंगे, आप यहाँ पर कहाँ गया वो प्रश्न मैं आपको बता दूं, वही आपका यहाँ पर वापस से रिपीट हो गया, ठीक है। तो प्रश्न वो दिख नहीं रहा है, ठीक है, ये रहा देखो, ये कहाँ आया था, बीपीएससी 2005 में आया था और यही प्रश्न 2019 में एमपीपीएससी में आ गया। थोड़ा बहुत डिफरेंट, बस भाषा चेंज कर दी और कुछ नहीं। समुद्री चक्रवात तूफान तोके जो था किस सागर में उत्पन्न हुआ था, तो ये हुआ था आपका अरब सागर में। अब आपको सभी चक्रवात पढ़ लेना, उनके नाम पढ़ लेना, ठीक है। समुद्री चक्रवात तूफानी तोके अरब सागर में उत्पन्न हुआ था। तूफान मई 2021 में गुजरात के तट से टकराया था। 2021 का प्रश्न है ये। तो हमारी क्या, हमारा जलवायु वाला, ठीक है, इसमें मानसून खत्म हो गया, वर्षा खत्म हो गई, इसमें आपदा भी खत्म हो गई। तो इस लेक्चर को यहीं करते खत्म। कल वाले लेक्चर में हम क्या देखेंगे, मिट्टियाँ, ठीक है, प्रमुख मिट्टियाँ देखेंगे भारत की। और इससे पहले आपसे निवेदन है, वीडियो पसंद आ रहा हो हमारी श्रृंखला तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।